नमस्कार, आप सभी दर्शकों का Jyotish Sarovar में हार्दिक स्वागत है। अपनी आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे मासिक राशिफल के बारे में। पूर्व में हम मेष से लेकर के धनु राशि तक के जातकों के बारे में चर्चा कर चुके हैं और आज हम चर्चा करेंगे मकर, कुंभ और मीन राशि वालों के लिए यह फरवरी माह कैसा रहने वाला है। हमेशा की तरह हमारे आज की वीडियो में भी एक दर्शक के प्रश्न का उत्तर दिया जाएगा। और एक और बहुत महत्वपूर्ण बात मैं आप लोगों से साझा करना चाहता हूं कि आप लोगों के ही सुझाव पर मैंने एक नया channel astrologer doctor Ravi Rai के नाम से प्रारंभ किया है। उस पर हम बिल्कुल बेसिक से चर्चा कर रहे हैं और उस पर हम बहुत शीघ्र निःशुल्क जन्म कुंडली विश्लेषण का कार्यक्रम लेकर के आने वाले हैं। तो यदि आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो आप हमारे उस चैनल से भी जुड़ सकते हैं और वहाँ अपने कमेंट कर सकते हैं, वहाँ भी आपके प्रश्नों का जवाब दिया जाएगा। आइए चर्चा प्रारंभ करते हैं। देखिए, बात की मकर राशि की की जाए तो मकर राशि के जातक अभी परेशान है, इसमें कोई संदेह नहीं है और कई वर्षों से परेशान है। साढ़े साती चल रही है, व्यय बहुत है, पर अब धीरे धीरे स्थितियाँ सुधरेंगी। अभी अगर मैं फरवरी माह की भी बात करूँ तो साढ़े सातवीं तो देखिए रहेगा ही। आ, आपकी राशि से लग्न में सूर्य, बुध और शनि होंगे, तो द्वितीय भाव में गुरु, पंचम में राहु, एकादश में केतु और द्वादश में शुक्र और मंगल। अब देखिए यहाँ लग्न में सूर्य और शनि की युति हो रही है, तो लग्न में सूर्य और शनि की युति की वजह से मानसिक परेशानी फरवरी माह में रहेगा। मानसिक परेशानी अभी भी है, लेकिन फरवरी माह में यह थोड़ा बढ़ेगा। लेकिन फरवरी के मध्य में जब सूर्य कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तब यह मानसिक परेशानी कम भी होगी, इसलिए आप परेशान ना हो। आप अपने ऊपर बहुत ज़्यादा तनाव लेने की कोशिश नहीं करेंगे। कार्य आपके का बढ़ा चढ़ा रहेगा, व्यस्तता बहुत रहेगी, तो आप कार्य को जल्दी ख़त्म करने के चक्कर में कई बार आप बहुत ज़्यादा तनाव में ले लेंगे, तो ये स्थिति आपके लिए उचित नहीं होगी। कार्य को करें, बिल्कुल करें, समय पर करें, पर तनाव लेकर के आपको नहीं करना है। एक अच्छी स्थिति भी बन रही है और ये अच्छी स्थिति ये है कि धन भाव में गुरु विराजमान है। हालांकि शनि की राशि में धन आएगा, ऐसा नहीं कि आपका धन नहीं आएगा, लेकिन व्यय भाव में जो शुक्र और मंगल की युति है, इसकी वजह से आपका अभी खर्च भी बहुत होगा। और शुक्र मंगल की इस युति की वजह से आपको अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी विशेष ख्याल रखना है। हो सकता है कि उनको कुछ परेशानी हो, कुछ पीड़ा हो, तो उसका ध्यान आपको रखना है। शत्रु परेशान करने की कोशिश कर सकते हैं। आप खुद भी थोड़े से रोगों से ग्रस्त रह सकते हैं क्योंकि बुध की स्थिति लग्न में बनी हुई है, लेकिन यह बुध भाग्येश भी है मकर राशि के लिए, तो भाग्य भी आपका बढ़ेगा। फरवरी माह के तीसरे सप्ताह से आपको मानसिक परेशानी में कुछ राहत अवश्य मिलेगी। और एक अच्छी चीज़ है इसमें कि जो लोग मार्केटिंग वगैरह के फील्ड में काम करते हैं उनके लिए समय बड़ा अनुकूल है, या जिन लोगों का कार्य विदेश, जिन लोगों का कार्य ऐसा है जिसमें विदेशों से संपर्क होता हो, तो उनके लिए भी यह स्थिति अच्छी है, उनके कार्य बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। विद्यार्थियों को थोड़ा फोकस रहने की आवश्यकता है, उनका मन भटक सकता है, भटकाव आ सकता है, इस बात का उनको ध्यान रखना है। बाकी मकर राशि के लिए स्थिति ठीक ठाक है फरवरी माह में भी। मासिक राशिफल में आपको पता है मैं बहुत संक्षेप में कहता हूँ और कुछ उपाय जो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वही मैं लेकर के आता हूँ। हाँ, कुछ उपाय जरूर हैं इस माह के लिए। इस पूरे माह आपको प्रतिदिन हनुमान चालीसा का 5 बार पाठ करना है और यह आप भूलिएगा मत, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। मकर राशि के जो भी जातक हैं उनके लिए यह करना ही करना है फरवरी माह में। अब आ जाते हैं बात कुंभ राशि की। तो देखिए, अगर बात कुंभ राशि की की जाए तो कुंभ राशि के लिए ग्रह स्थिति कुछ इस प्रकार है। लग्न में गुरु होंगे और चूंकि चंद्र राशि है तो चंद्रमा भी हम केंद्र में मान लेते हैं चंद्र लग्न को। आपके लिए सूर्य, बुध और शनि की जो युति बनेगी वो 12वें भाव में बनेगी, तो वहीं शुक्र और मंगल की युति लाभ भाव में बनेगी। दशम भाव में केतु होंगे और चतुर्थ भाव में राहु होंगे। तो कुंभ राशि के जातकों के लिए भी यह समय उतना अनुकूल नहीं है, फरवरी माह भी उतना अनुकूल नहीं है। लेकिन यहाँ मैं जरूर कहूँगा कि लग्न में गुरु के होने की वजह से आपके मन में सकारात्मकता जो है वो बनी हुई है। आप अपनी सकारात्मक सोच को नहीं छोड़ रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जब सोच सकारात्मक होती है तो उसका नतीजा भी सकारात्मक होता है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है धनु राशि के साथ। लेकिन व्यय भाव में जो सूर्य, बुध और शनि की युति बनी है ये आपके खर्चों में आशातीत बढ़ोतरी किए हुए है। खर्च अभी आपके कम होते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। स्पेशली जो लोग लोन लिए हुए हैं या लोन लेकर के कोई अपना काम करना चाहते हैं उन्हें लोन चुकाने में दिक्कत आएगी, या जो लोग कर्ज में फंसे हुए हैं उन्हें अभी कर्ज चुकाने में बहुत दिक्कत आएगी। बात यदि मैं करूं उन लोगों की जो अविवाहित हैं तो उन लोगों के लिए अच्छी खबर है, फरवरी माह में कुछ अच्छे रिश्ते आपको मिल सकते हैं। अभी तक जिनकी शादी किसी कारणवश नहीं हो पाई थी या जो लोग जिनको मनोनुकूल वर या कन्या नहीं मिल रहे थे उन लोगों के लिए अब समय सही है। यदि आप प्रयास करें तो आप वैवाहिक बंधन में भी बंध सकते हैं, यह स्थिति अनुकूल है। फरवरी के मध्य माह में जब सूर्य का गोचर कुंभ राशि में होगा उस समय लग्न में आपके सूर्य और गुरु की युति हो जाएगी। तो उसमें दो चीज़ें होंगी। देखिए, जब सूर्य कुंभ राशि में आ जाएंगे मध्य माह में, तो सूर्य यहाँ कुंभ राशि में होंगे, लग्न में होंगे तो लग्न में सूर्य वैसे भी क्रोधी बनाते हैं, और यहाँ पर सूर्य आएंगे तो गुरु के साथ होंगे, तो हो सकता है कि आपके स्वभाव में थोड़ा क्रोध, थोड़ा अहंकार, दूसरों को ज़्यादा ज्ञान देने की आदत, ये चीज़ें प्रवेश कर सकती हैं। तो यहाँ पर मैं आपसे कहना चाहूँगा कि पूरे फरवरी और मार्च में आप बिना मांगे सलाह मत दीजिएगा किसी को। और दूसरी बात, किसी के विवाद का के बीच में मत आइएगा जब तक बहुत ज़रूरी ना हो जाए। ये स्थिति आपके लिए प्रतिकूल हो सकती है। पंचम भाव में मंगल की दृष्टि, हालांकि शुक्र की भी दृष्टि है लेकिन मंगल की भी दृष्टि है, और पंचम भाव पे मंगल की दृष्टि की वजह से आपको संतान पक्ष से कुछ समस्या आ सकती है। हो सकता है कि आपका संतान बहुत जिद्दी हो, या उस समय उसका मन जो है काफ़ी चिड़चिड़ा हो जाए या क्रोध बहुत आए, तो आपको अपनी संतान को भी बहुत तरीके से टैकल करना है। डांटना नहीं है, चिल्लाना नहीं है, शांति से बैठ करके समझाइएगा तो आपके पक्ष में स्थिति रहेगी। और एक बहुत ज़रूरी चीज़, फरवरी माह में आपको किसी भी बड़े निवेश से बचना है। ज़मीन खरीदने से बचिएगा, स्टॉक मार्केट में बड़े इन्वेस्टमेंट से बचिएगा। यहाँ पर आप जो डिसीजन लेंगे अभी फरवरी माह में, वो डिसीजन आपके पक्ष में नहीं होंगे, तो इस बात का आपको ख्याल रखना है। उपाय उपाय ये है कि आप मंगलवार और शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करें और प्रतिदिन हनुमानाष्टक का पाठ करें, इससे आपके जीवन में सकारात्मकता आएगी। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं मीन राशि की। तो देखिए, अगर मीन राशि के जातकों की मैं बात करूं तो मीन राशि के जातकों का समय अच्छा चल रहा है गोचर से। अच्छा, एक और चीज़ जो मैं आपको बता देना जरूरी समझता हूं कि यह जो फलादेश है यह एक सामान्य फलादेश है। जब भी किसी व्यक्ति के समय का आकलन किया जाता है तो महादशा, अंतर्दशा, सूक्ष्म दशा, बहुत सारी चीज़ें होती हैं और उनको मिलाकर के हम एक आकलन करते हैं। लेकिन जो हमारी राशि होती है, जहाँ चंद्रमा स्थित होते हैं, वह चंद्र राशि होती है और चंद्र राशि का भी एक प्रभाव पड़ता है, सामान्य सामान्य ही सही लेकिन पड़ता है। तो यदि आपको पूर्ण रूप से जानना है तो इसके लिए फिर सबका अध्ययन आवश्यक हो जाता है। तो अगर बात मीन राशि की की जाए तो मीन राशि के लिए ग्रह स्थिति कुछ इस प्रकार है। मीन राशि के लिए तृतीय भाव में स्थिति बनेगी राहु की और नवम भाव में स्थिति बनेगी केतु की। दशम भाव में शुक्र और मंगल, एकादश में सूर्य बुध और शनि और द्वादश में गुरु। अब देखें तो जो मीन राशि है, मीन राशि के लिए तो समय अच्छा चल रहा है। शनि का गोचर लाभ भाव में, राहु पराक्रम भाव में, तो मीन राशि के जातक अभी उन्नति भी किए हैं, उनका पराक्रम भी बढ़ा हुआ है, सब कुछ है।
और लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना है यहाँ पे, शुक्र और मंगल की जो युति बनी हुई है दशम भाव में, इसकी वजह से आपके जो उच्च पदाधिकारी हैं, बॉस हैं, उनसे आपको सहयोग तो मिलेगा, लेकिन अगर वो थोड़ा सा गुस्सा होते हैं, क्रोधित होते हैं, ऊंची आवाज़ में बात करते हैं, तो आप पलट के जवाब मत दीजिएगा, क्योंकि कई बार शुक्र मंगल की ऐसी स्थिति व्यक्ति से गलत निर्णय व्यक्ति ले लेता है। और ये खासकर प्राइवेट सेक्टर के में जो लोग काम करते हैं, वो उनका पूरा प्रयास रहना चाहिए कि उनके अपने बॉस से संबंध बहुत मधुर रहें। जो विद्यार्थी मीन राशि के प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए यह समय बहुत अनुकूल है। आप तैयारी करें, आपकी सफलता तय है, लेकिन आपको पूरे लगन से पढ़ाई करनी पड़ेगी, आपको पूरा एफर्ट देना होगा। जो व्यवसायी हैं मीन राशि के, जो जो लोग बिजनेस करते हैं या जिनका अपना खुद का काम है, उनके लिए भी मैं देख रहा हूँ कि स्थिति बहुत ही अच्छी बनी हुई है। बस एक बात है, आपको लग रहा होगा कि आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करना पड़ रहा है, और वो इसलिए कि गुरु की स्थिति आपके राशि से बारहवें में बनी हुई है, पर आपको उससे बिल्कुल चिंता नहीं करनी है। भले गुरु की स्थिति बारहवें बनी हुई है, फिर भी आपके राहु शनि की जो ग्रह स्थिति है, ये ग्रह स्थितियां आपको काफ़ी हद तक सपोर्ट किए हुए हैं। तो मैं कहूँगा कि आर्थिक दृष्टिकोण से यह समय मीन राशि के जातकों के लिए अति उत्तम है। अगर आप कोई निवेश करना चाहते हैं तो आप निवेश कीजिए, अगर आप ज़मीन प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी समय अच्छा चल रहा है। फरवरी माह में आप कहीं प्रॉपर्टी में निवेश कर सकते हैं। ये ये सब उपाय आप कर सकते हैं। मीन राशि के जातकों को बस ध्यान ये रखना है कि अभी एक महीने आपको घूमने फिरने का अगर कोई प्रोग्राम हो तो उससे बचना है, क्योंकि शुक्र मंगल की जो यह युति है, चतुर्थ भाव पर भी दृष्टि है और यह यात्रा को भी दर्शाता है, तो यात्रा में आपको कुछ परेशानी हो सकती है। कुछ लोगों को भी मीन राशि फरवरी माह में मीन राशि के कुछ जातकों को पेट से संबंधित शिकायत भी दिख सकती है। जिन लोगों का बीपी जो है वो बढ़ा रहता है, एक बार वो अपना बीपी अवश्य चेक करते रहेंगे, उसमें आपको लापरवाही नहीं करनी है, क्योंकि शुक्र और मंगल की युति ब्लड से संबंधित दिक्कतें देती हैं, रक्त विकार, एलर्जी की समस्या, ये दिक्कतें आपके सामने आ सकती हैं। इसके अलावा यदि मैं मीन राशि की बात करूं तो मीन राशि के लिए समय बहुत ही अच्छा है। आपको उपाय क्या करना चाहिए, तो आप पूरे फरवरी माह में ओम नमः शिवाय का मानसिक जप करते रहें, आपको अत्यंत लाभ होगा। और यदि संभव हो तो गुरुवार का व्रत कर लिया करें। अब एक दर्शक का प्रश्न है, दर्शक का नाम है हिमांशु द्विवेदी, और द्विवेदी जी ने पूछा है कि क्या इनकी जन्म कुंडली में विष योग प्रबल है क्या? इनकी जन्म कुंडली है सिंह लग्न की, और गुरु चंद्रमा और शनि नवम भाव में है। शनि मेष राशि में है और इन्होंने कहा है कि शनि वक्री हैं।
अब देखिए, अब शनि मेष राशि में होकर नीच के थे, पर जब वक्री हो गए तो जब नीच के ग्रह वक्री होते हैं तो उनका फल उच्च के समान होता है। तब यहाँ जो शनि का फल है वह उच्च के समान हो गया। शनि सिंह लग्न में षष्ठेश और सप्तमेश होते हैं, तो सप्तमेश के मारक भी हैं, षष्ठेश भी हैं, तो प्रभाव तो इनका रहेगा, निसंदेह रहेगा। मानसिक पीड़ा, मानसिक कष्ट आपको बहुत ज़्यादा होगा। लेकिन वहाँ एक अच्छी स्थिति में ये देख रहा हूँ कि गुरु वहाँ पर मेष राशि में है, अपनी मित्र राशि में, और चंद्रमा भी वहीं पे है, तो यह गजकेसरी योग भी बना। हालांकि चंद्रमा सिंह राशि के लिए बारहवें भाव के स्वामी होते हैं, फिर भी यह जो गजकेसरी योग है और गुरु का वहाँ स्थित होना शनि के दुष्प्रभाव को कम करेगा और गुरु और शनि का एक योग बनेगा भाग्य भाग्य भाव में, धर्म भाव में, जो हिमांशु जी आपको बहुत धार्मिक भी बनाएगा। आप समाज को कुछ देना चाहते हैं, आप अलग हटकर सोचने वाले व्यक्ति हैं, आपका व्यक्तित्व औरों से थोड़ा अलग है। बाकी लोगों की जहाँ सोच खत्म होती है वहाँ से आपकी सोच शुरू होती है और एक अलग डायरेक्शन में होती है। व्यक्तित्व आपका आकर्षक होगा। गजकेसरी योग है, पराक्रम भाव पर दृष्टि आपको पराक्रमी भी बनाएगा। आपने बाकी ग्रहों का डिटेल्स मुझे दिया नहीं, सूर्य की स्थिति क्या है, आपके योग कारक मंगल की स्थिति क्या है, आपके लिए दशम भाव के स्वामी शुक्र की स्थिति क्या है, ये आपने नहीं बताया। तो यहाँ पर शनि का कुछ दुष्प्रभाव तो जरूर परिलक्षित होगा और ये आपको बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड भी कर सकता है, लेकिन आप खुद ही अपने आप को डिप्रेशन से बाहर भी निकालिएगा और ये आपको खुद ही करना है। तो प्रिय दर्शकों, ये था आज का कार्यक्रम जहाँ हमने चर्चा की मासिक राशिफल के बारे में और एक दर्शक हिमांशु जी उनका प्रश्न भी लिया। यदि आपके मन में भी कोई प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं, आपके प्रश्न का भी जवाब दिया जाएगा। और यूँ ही चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब और शेयर कर, करके हमें अपना प्यार और स्नेह अवश्य दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।